नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel mister 360 Gupta पे। और आज की वीडियो में दोस्तों जो मैच कवर करेंगे वो मैच है दोस्तों ओमान टी ट्वेंटी का। आज के दिन का देखा जाए तो दूसरा मुकाबला और सीरीज़ का बात करूं तो ये उनतीसवां मुकाबला है जो यहाँ पे खेला जाएगा team R U R versus team G G I के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताऊंगा कि इस मुकाबले में आपके लिए कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे कैप्टन ऑप्शन के लिए और कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे वाइस कैप्टन ऑप्शन के लिए। इसके अलावा दोस्तों आपके लिए कौन सा प्लेयर बेस्ट रहेगा स्मॉल लीग के लिए और कौन सा प्लेयर बेस्ट रहेगा ग्रैंड लीग के लिए, तो ये सारी जानकारी आपको मैं वीडियो के अंदर देने वाला हूं। तो इसीलिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करना और पूरा देखना अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं या फिर कुछ अर्न करना चाहते हैं तो। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। और हाँ दोस्तों, वीडियो के अंदर मैंने आपके लिए गिवे भी रखा है और एक गिवे क्वेश्चन का जो क्वेश्चन है वो गिवे क्वेश्चन का जो क्वेश्चन है वो मैं आपसे पूछ लेता हूँ। तो दोस्तों आपको ये बताना है कि इस मुकाबले में टीम रेंजर की ओर से कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा रन बनाएगा। आपको उस प्लेयर का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना है और जो भी भाई का पहला आंसर सबसे सही रहेगा उसको प्राइज़ दिया जाएगा मैच के बाद। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्कोर कार्ड की ओर, जहां पर मैं आपको दोनों टीम से रिलेटेड लास्ट मैच के स्कोर कार्ड की एनालिसिस करके दिखा देता हूं। अगर बात की जाए टीम रूबी रेंजर्स की तो ये अपना पिछला मुकाबला अड़तालीस रनों से जीत के आ रहे हैं। इस मुकाबले में इनकी टीम ने बीस ओवर के अंदर एक सौ सैंतालीस रन बनाए थे और इनकी टीम ऑल आउट हो गई थी, लेकिन इनके बॉलर्स ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की और इन्होंने अपोनेंट को सिर्फ निन्यानवे रन बनाने दिए बीस ओवर के अंदर और उनको भी ऑल आउट कर दिया। तो सबसे पहले अगर बात की जाए इनकी बैटिंग की तो इनकी ओर से गस्तब बर्गर और जोहेब अमानत ओपन करने आए थे। गस्तब बर्गर ने यहाँ पर चौवालीस रन की शानदार पारी खेली और अमानत ने भी यहाँ पे चौबीस गेंदों पे बीस रन बनाए। नंबर तीन पे वसीम अली आए जिन्होंने छः गेंदों पे आठ रन बनाए। जितेन रामानंदी जो कि रन आउट हो गए थे तीन रन पे। खालिद खेले दोस्तों बीस रन बनाए। नदीम ने दोस्तों यहाँ पे तीन रन बनाए। मोहम्मद सनू जो कि इस टीम के कैप्टन थे, पहले आपको नंबर तीन पे बल्लेबाजी करते हुए दिखे थे, लेकिन लास्ट मैच में काफ़ी ज़्यादा नीचे बल्लेबाजी करने आए। इसके अलावा इमरान अली जूनियर ने भी सोलह रन बनाए। नसीम खुशी जो कि इस टीम के विकेट कीपर है, इन्होंने दोस्तों तेईस रन बनाए। कलीमुल्ला ने दोस्तों दो गेंदों पे तीन रन बनाए और मोहित पटेल ने भी दोस्तों एक भी रन यहाँ पे नहीं बनाया। तो इनकी ओर से देखा जाए तो जो आपके लिए इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों आपके लिए यहाँ पे जोहेब अमानत रहेंगे।
वसीम अली इंपॉर्टेंट रहेंगे, जितेंद्र रामानंदी इंपॉर्टेंट रहेंगे, खालिद खेल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसके अलावा सनुत आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो इनकी ओर से आप ये तीन से चार प्लेयर्स हैं जिनको आप पिक करके जा सकते हो। अब मैं बात करूं अगर इनकी गेंदबाजी की, तो इनकी ओर से कलीमुल्ला ने चार ओवर की गेंदबाजी की, इनको एक भी विकेट नहीं मिला। वसीम अली ने तीन ओवर की गेंदबाजी की, इन्होंने इक्कीस रन बनाए, मतलब इक्कीस रन इन्होंने दिए और एक विकेट निकाला। इसके अलावा नदीम ने यहाँ पे सिर्फ दो ओवर की गेंदबाजी की, कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाए। जितेंद्र रामनंदी ने चार ओवर की गेंदबाजी की, एक विकेट निकाला। सनुत ने यहाँ पे दो विकेट निकाले। इसके अलावा इमरान अली जूनियर ने तीन गेंदों पे दो विकेट निकाले। बाकी मोहित पटेल ने भी यहाँ पे तीन विकेट निकाले। तो इनके जो मेन बॉलर रहेंगे वो कलीमुल्ला रहेंगे, वसीम अली रहेंगे, बाकी नदीम इंपॉर्टेंट है, रामनंदी इंपॉर्टेंट है, सनुत आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, यहाँ पे इमरान अली जूनियर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो ओवरऑल इनके सारे बॉलर्स इंपॉर्टेंट है क्योंकि सभी विकेट टेकर बॉलर हैं। अब बात की जाए इनके अपोनेंट टीम की, अगर बात की जाए यहाँ पे टीम GGI की, तो ये अपना पिछला मुकाबला जो है जीत के आ रहे हैं चार विकेट से। तो इस मुकाबले में इनकी टीम ने बीस ओवर के अंदर एक सौ अस्सी रन बनाए थे और इन्होंने अपोनेंट को यहाँ पे एक सौ अस्सी रन को बनाने थे और इन्होंने दोस्तों बड़ी आसानी के साथ एक सौ तिरासी रन बना दिए थे बीसवें ओवर की तीसरी गेंद पे और अपने सिर्फ इन्होंने छः विकेट गंवाए थे। तो सबसे पहले इनकी ओर से अजमत उल्ला काजी, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा नीचे बल्लेबाजी करते हुए देखने को मिल रहे थे, लेकिन इस बार ये ओपन करने आए, लेकिन अनलिकली ये यहाँ पे एक भी रन नहीं बना पाए। गजनफर इकबाल ने दोस्तों यहाँ पे सैंतालीस गेंदों पे अठहत्तर रन बनाए। शहबाज नसर ने यहाँ पे दोस्तों अठारह गेंदों पे इक्कीस रन बनाए। हारून खान ने दोस्तों उन्नीस गेंदों पे बत्तीस रन बनाए। इमरान लतीफ़ ने तेरह गेंद पे सात रन, आबिद अली दस गेंदों पे चौदह रन बना के not out रहे। मोहसिन कुरैशी ने यहाँ पे ग्यारह रन बनाए और ये रन आउट हो गए। इसके अलावा प्रणब मेहता जो कि आपको ओपन करते हुए दिखे थे बाकी मैचेस में, इस वाले मुकाबले में काफ़ी लेट बैटिंग करने आए और इन्होंने खाता भी नहीं खोला। अगर गेंदबाजी की मैं बात करूं तो यहाँ पे अकील खान ने एक भी विकेट नहीं निकाला। इमरान लतीफ़ जो कि इनके मेन बॉलर है, इन्होंने विकेट निकाला। मोहसिन कुरैशी यहाँ पे विकेटलेस रहे। गजनफर इकबाल को यहाँ पे दो विकेट मिले और यहाँ पे अक्षय जतर को भी दो विकेट मिले। बाकी इनके किसी भी बॉलर को यहाँ पे कोई भी सफलता नहीं मिली। तो दोस्तों आपने यहाँ पे दोनों टीम का स्कोर कार्ड देख लिया है, तो आपको ये अंदाज़ा लग गया होगा कि कौन सा प्लेयर किस नंबर पे आके बल्लेबाजी करेगा और कौन सा बॉलर कितने ओवर की गेंदबाजी करेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो फटाफट से एक लाइक वीडियो को कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको एक लाइक करने में एक सेकेंड से भी कम समय लगेगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लें। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पर सबसे पहले नंबर पर मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो सबसे पहले चलते हैं ऐप की ओर, जहां पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। अगर मैं बात करूं सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपके सामने तीन विकेट कीपर हैं। इन तीनों विकेट कीपर में आपके लिए मैं एडवाइस करूंगा कि आप नसीम को अपनी टीम में ट्राई करें, क्योंकि अभी तक इन्होंने ही काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है इन दोनों के मुकाबले, और दोनों का आप पॉइंट कंपैरिजन यहाँ पे कर सकते हो। तो इसी कारण से मैं नसीम खुशी को एज अ विकेट कीपर अपनी टीम में पिक करके चलूँगा। बैटिंग की मैं बात करूं तो दोस्तों यहाँ पर हम के के एल को पिक करेंगे, ए अली को पिक करेंगे। इसके अलावा नीचे देखा जाए तो इस नसर की पिक है। अमानत मुझे ज़्यादा बेटर लगते हैं नसर के मुकाबले, क्योंकि नसर जो है वो मिडल ऑर्डर के अंदर आते हैं और अमानत टॉप ऑर्डर टॉप ऑर्डर के अंदर आएंगे, तो इसीलिए मैं अमानत को पिक करूंगा। बाकी आप चाहो तो यहाँ पे इमरान अली को पिक कर सकते हो, जिन्होंने लास्ट मैच में तीन गेंदें डाली थी और दो विकेट निकाल लिए थे। तो ये इनका लक फैक्टर हो सकता है या फिर इनकी कोई एबिलिटी हो सकती है बॉलिंग की, बाकी आपकी मर्जी है। मैं लेकिन अमानत के साथ जाऊंगा जो कि टॉप क्लास बैट्समैन है। ऑलराउंडर सेक्शन की मैं बात करूं तो लतीफ़ इंपॉर्टेंट है, वसीम अली इंपॉर्टेंट है, जी इकबाल इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा जे रामानंदी भी इंपॉर्टेंट है। लास्ट मैच में भले ही कुछ ना कर पाएँ लेकिन प्लेयर एक नंबर है, किसी भी मैच में आपको दो से तीन विकेट लेकर दे सकता है और बीस से तीस रन बड़ी आसानी के साथ बना सकता है। तो इसी कारण से मैं चार मेन ऑलराउंडर्स के साथ जाऊंगा। बॉलिंग की बात की जाए दोस्तों तो नदीम इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक खान इंपॉर्टेंट रहेंगे, लास्ट बॉलर हमारे कलीमुल्ला रहेंगे। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर हम पटेल को पिक कर सकते हो, जिन्होंने लास्ट मैच में ठीक ठाक बॉलिंग कर दी थी। इनके अलावा मुझे और कोई प्लेयर यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं लगा है जिसके साथ यहाँ पर मैं जा सकता हूँ। तो ओवरऑल देखे जाएँ तो हमारी जो टीम है दोस्तों रेडी हो चुकी है। मैंने अपनी टीम में दोस्तों सात प्लेयर पिक किए हैं टीम रूबी रेंजर्स के, और चार प्लेयर मैंने पिक किए हैं टीम जीजीआई के। कॉम्बिनेशन की बात की जाए दोस्तों तो मैंने अपनी टीम में one wicket keeper, three batsman, four allrounders, three bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। टीम रिव्यू की मैं बात करूं दोस्तों तो मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से एम नसीम को as a wicket keeper pick करके रखा है, जो अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग प्लस बैटिंग दोनों करने वाले हैं। आप चाहो तो उनकी जगह पर किसी अनदर विकेट कीपर को पिक कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे इनको ही पिक किया है क्योंकि लास्ट मैच में जो अपोनेंट टीम के विकेट कीपर थे पी मेहता और काजी, दोनों का बैटिंग ऑर्डर चेंज किया गया था। तो हो सकता है कि इस मैच में भी इनका बैटिंग ऑर्डर चेंज होता हुआ देखने को मिल जाए। तो इसी कारण से मैंने यहाँ पे सेफ पिक पिक की है यहाँ पे एम नसीम की। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों मैंने यहाँ पे के के एल को पिक करके रखा है, जो कि इंपॉर्टेंट प्लेयर है।
इसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पर ए अली को पिक करके रखा है, जे अमानत को पिक करके रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन की मैं बात करूँ दोस्तों तो मैंने अपनी टीम में वसीम अली को पिक करके रखा है, जी इकबाल को मैंने पिक करके रखा है, लतीफ़ को मैंने यहाँ पे दोस्तों ट्राई किया और यहाँ पर मैंने जे रामानंदी को पिक करके रखा है। ये चारों ऑलराउंडर्स आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन एंड वाइस कैप्टन का। तो आपको ग्रांड लीग, स्मॉल लीग सभी में इन्हीं को ही captain and vice captain pick करके चलना है। इसके अलावा बॉलिंग की मैं बात करूं तो कलीमुल्ला को पिक किया है, नदीम को पिक किया और यहाँ पर ए खान को पिक करके रखा है। तो अगर मैं बात करूं अपनी टीम में मैं किस प्लेयर को एज अ कैप्टन और किस प्लेयर को मैं as a vice captain pick करके चलूँगा, तो कैप्टन और वाइस कैप्टन की दो ही सबसे बेस्ट ऑप्शन है आपके सामने, लतीफ़ और यहाँ पे इकबाल की। आप अली को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, लेकिन अली जो है वो थोड़ा लेट बैटिंग करते हैं, जबकि जी इकबाल आपको ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं, नंबर तीन पे आ सकते हैं। लतीफ़ तो ओवरऑल सभी मैचेस में अच्छा परफॉर्म किया, इनका अगर आप रिकॉर्ड उठा के देखेंगे तो ऑलमोस्ट हर एक मैच में ड्रीम टीम में ये बंदा आया, सिर्फ पहले मैच को छोड़ के। बाकी जी इकबाल की मैं बात करूं तो इनके लास्ट मैचेस देख के आप इनको अपनी टीम में बिल्कुल भी कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाना चाहेंगे। तो मेरे कैप्टन यहाँ पे लतीफ़ रहेंगे, वाइस कैप्टन जी इकबाल रहेंगे। एक चीज़ आपने और नोटिस की होगी कि मैंने यहाँ पे सेवन प्लेयर RUR के ज़रूर पिक किए हैं, लेकिन मैंने इनके प्लेयर्स को कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया है, क्योंकि जब आप टीम रेंजर्स को देखेंगे ना तो इनके पास काफ़ी मैच विनर्स हैं, जबकि यहाँ पे टीम GGI की ओर से सिर्फ इनके दो ही मैच विनर्स हैं, एक तो लतीफ़ और यहाँ पे जी इकबाल। अगर ये अच्छा परफॉर्म करते हैं तो टीम विन करती है, अगर ये फ्लॉप होते हैं तो टीम फ्लॉप हो जाती है। बाकी बात की जाए यहाँ पे मैं अपनी टीम को सेव करके आपको फाइनल प्रीव्यू दे देता हूँ, तो आप लोग हमारी इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लें, इसका प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट रहे वहाँ पे जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। सेम टीम के साथ आप लोग स्मॉल लीग ज्वाइन कर सकते हैं, सेम टीम के साथ आप लोग ग्रांड लीग कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले किया आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होती है जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूँगा वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हों, जहाँ भी आपका इन्वेस्टमेंट हो, ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलेंगे दोस्तों जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।